आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है सिद्धांत अग्निहोत्री, StudyIQ पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज हम बात करेंगे दुनिया के सबसे खतरनाक आतंकवादी के शिकार की, operation Neptune Spear की बात करेंगे। ये जो नेपट्यून स्पीयर है ये बेसिकली नेवी सील कमांडो का सिंबल है, ये त्रिशूल होता है, इसकी बात करेंगे क्योंकि इस ये जो पूरा शिकार था इसका कोड नेम था operation Neptune Spear. किस तरह से ओसामा बिन लादेन को 10 साल बाद खोज के मार गिराया गया, पाकिस्तान में छुपा बैठा था और वहां पे जाके अमेरिका अमेरिकी के नेवी सील कमांडोज ने 79 कमांडोज गए थे, एक घंटे में मार मूर के वापस आ गए। इसका नाम है operation Neptune Spear. तो इसको हम देखेंगे पूरी तरह से, इस पे नजर डालेंगे, स्टेप बाय स्टेप देखेंगे हुआ क्या। ट्विन टावर पे अटैक हुआ था सितंबर 2001 में, 10 साल बाद 2011 को इसको मार गिराया गया था। तो वो सारी कहानी देखेंगे। वैसे अगर आपको और अच्छे से कहानी देखनी है तो एक मूवी जीरो डार्क थर्टी आई है, जरूर देखिएगा, one of the finest movie है और किस तरह से ये प्रोसीडिंग स्टार्ट होती है और खत्म होती है इस मूवी में दिखाया गया। बहुत बेहतरीन मूवी है, ओसामा बिन लादेन के हंट पे है ये। सिड अंडरस्कोर ई कनेक्ट मेरा फेसबुक पेज है, सिद्धांत अग्निहोत्री मेरी फेसबुक प्रोफाइल है, दोनों ही जगह आप मुझसे सवाल पूछ सकते हैं, लेक्चर की पीडीएफ आपको मिल जाएगी। हमने हर एग्जाम्स को कवर किया है, आप इन नंबर्स पे कॉल करिए या फिर वेबसाइट विजिट करिए, बहुत लाभ होने वाला है। तो देर किस बात की, आगे बढ़ते हैं दोस्तों, थोड़ा सा हिस्ट्री में चलते हैं। मैंने इससे पहले ऑपरेशन इंड्यूरिंग फ्रीडम कवर किया था, चलिए जिन्होंने नहीं देखा मैं इसमें बता देता हूं। देखिए 1979 में सब कबाड़ा होना शुरू हो गया। ये पूरी जो प्रॉब्लम है, अगर आज प्रेजेंट अफगानिस्तान की बात करें तो Afghanistan as a state collapse की कगार पे है। अफगान अब अगर कुछ नहीं किया गया अफगानिस्तान के लिए तो स्टेट ही नहीं बचेगा, इतनी बुरी कंडीशन हो गई है। चार देश रिस्पॉन्सिबल है दोस्तों, इस जिम्मेदार, ये जो पूरा आतंकवादी आतंकवाद जो है ये पूरी दुनिया में जो फैला है, हर जगह अपनी पैठ बना ली है। सिविल वॉर जो स्टार्ट हुए हैं, चार देश इसमें रिस्पॉन्सिबल हैं। सबसे पहला सोवियत यूनियन, दूसरा यूएसए, तीसरा अफगानिस्तान खुद, और चौथा जो सबसे बड़ा गुनहगार है, मेन कल्प्रिट है, पाकिस्तान। पाकिस्तान इन तालिबानों को, जो कि बहुत खतरनाक लेवल पे समय पहुंच गए हैं, मेडिकल फैसिलिटीज देता है, सेफ हेवन्स देता है, इनकी जो आईएसआई है फंडिंग करती है, वो बिल्कुल सपोर्ट करती है कि जो करना है करो। अब इसकी शुरुआत कहां से हुई थी? इसकी शुरुआत हुई थी दोस्तों 1979 में, जब अफगानिस्तान में रातों रात कम्युनिस्ट गवर्नमेंट जो है वो आ गई थी। अब कम्युनिस्ट गवर्नमेंट का शासन बहुत खतरनाक था, इसको ढहाया गया। उसके बाद भैया सोवियत यूनियन तो हमेशा से ही कम्युनिज्म का सपोर्ट करता रहा है। अरे पहली कम्युनिस्ट गवर्नमेंट ही सोवियत यूनियन में बनी थी, यूएसएसआर ने इन्वेड कर दिया, अफगानिस्तान को इन्वेड कर दिया। 1979 से लेकर 1989 तक ये पूरा सोवियत अफगान वॉर चला है, पूरा 10 साल तक। और इसमें सोवियत यूनियन को कुछ हासिल नहीं हुआ, क्योंकि शायद अफगानिस्तान यही चाहता था जैसे ही ये वॉर शुरू होती है, जितने भी छुपे छुपे आतंकवादी होते हैं, जो मुजाहिदीन होते हैं, जितने लड़ाके होते हैं, वो सामने आ जाते हैं, चलो आओ लड़ो हमसे। अब भैया अमेरिका कैसे पीछे रहे? सोवियत यूनियन अमेरिका का कट्टर दुश्मन, ये जंग ही कम्युनिज्म वर्सेस डेमोक्रेसी, कम्युनिज्म को सपोर्ट करने इधर सोवियत यूनियन पहुंचा, उधर अमेरिका ने बोल दिया कि ये तो क्या कर रहे हो, ये तो बिल्कुल तुम, तुम तो बिल्कुल ह्यूमन राइट्स के वायलेशन कर रहे हो। तो पहुंच गया अमेरिका। भैया रोनाल्ड रीगन ने ना तालिबानी के, तालिबान के लीडर के साथ, मुजाहिदीनों के साथ मीटिंग की थी, उनके साथ मीटिंग की थी, सपोर्ट किया था, फंडिंग करता था। एक तरह से ये जो पूरी क्राइसिस है इसको जन्म ही दिया अमेरिका ने, ठीक है। तो ये चीज है। नाइनटीन सेवेंटी, 1989 के बाद फिर यूएसएसआर की कहानी आपको पता ही है, पूरा कोलैप्स कर जाता है। वो मेरा पूरा एक लेक्चर है मिखाइल गोर्बाचेव पे, दो पार्ट में आया, आपको पूरी तरह से कहानी पता लग जाएगी कि नाइनटीन नाइंटीज़ के एरा में सोवियत यूनियन के साथ क्या हुआ था, ठीक है। तो अब इधर जब सोवियत यूनियन पीछे हटना शुरू होता है, तब क्या है कि ये तालिबान, मुजाहिदीन और अलकायदा, ये तीनों जो होते हैं सामने आ जाते हैं। दोस्तों क्या है कि, अ, अलकायदा जो है इसका जो जन्म है वो 1988 में हुआ था। ओसामा बिन लादेन ने इसको फाउंड किया था, ठीक है। और हम बात कर रहे हैं ओसामा बिन लादेन की ही। ओसामा बिन लादेन जिसका जन्म मार्च उन्नीस सौ सत्तावन में हुआ था, 10 मार्च उन्नीस सौ सत्तावन में, बहुत ही वेल्दी फैमिली से आता था। रियाद सऊदी अरेबिया में इसका जन्म हुआ था, काफी वेल्दी फैमिली थी, अच्छा खासा पैसा था, कंस्ट्रक्शन कंपनी वो तो चलाता था। उसके बाद 1979 में जब सोवियत यूनियन ने इन्वेड किया तो ये सीधा सीधा इन फोर्सेस से शाम-, शामिल हो गया, एक मुजाहिदीन बन गया, ठीक है, कि हमको तो आजादी के लिए जंग लड़नी है, हमको तो जिहाद चाहिए और इससे नीचे तो हमको कुछ मंजूर नहीं है। और 1988 में इसने अलकायदा बना दिया और यही अलकायदा आज भी एक्टिव है। प्रेजेंट लीडर बता दो जरा कमेंट बॉक्स में। और इसी अलकायदा की वजह से प्रेजेंट आईसिस का जन्म हुआ है, क्योंकि ये अलकायदा इनडायरेक्टली हर जगह रिस्पॉन्सिबल है, जितने भी अटैक्स हो रहे हैं, जितने भी सिविल वॉर हुए हैं, सोमालिया, यमन, इजिप्ट में जो क्राइसिस आ गई थी, इराक, अफगानिस्तान, हर जगह आपको इनकी प्रेजेंस मिलेगी। ये अलकायदा ऐसा ऑर्गेनाइजेशन है। तो ओसामा बिन लादेन को एक तरह से अमेरिका नहीं बनाया, ठीक है। तो अब क्या हुआ, कहानी आगे बढ़ती है, ट्विन टावर पे अटैक कर दिया जाता है, ट्विन टावर को पूरी तरह से ढहा दिया जाता है भैया। 11 सितंबर 2001 को वेस्ट टू ईस्ट जाने वाली फ्लाइट पकड़ी जाती है, आतंकवादी उसको कब्जे में ले लेते हैं। दूर की फ्लाइट थी, क्यों? क्योंकि वो तो एक चलता फिरता बॉम्ब है ना, उसमें ढेर सारा फ्यूल था। ट्विन टावर में घुसेड़ देते हैं और वो पूरा ट्विन टावर ढह जाता है। जॉर्ज डब्ल्यू बुश का मूड खराब हो जाता है, ऑपरेशन इंड्यूरिंग फ्रीडम लॉन्च कर दिया जाता है। लेकिन आपको पता है दोस्तों, मजे की बात, अभी मैं एक आर्टिकल पढ़ रहा था तो उसमें वो एक जनरल ने लिखा है, तो उसमें आपको पता है क्या लिखा था? अमेरिका ने इतने सालों से सत्रह साल हो गए, ठीक है, अफगानिस्तान में अभी भी अमेरिका है, ठीक है, उनकी फोर्सेस हैं। इतने सालों से हजारों अरब डॉलर, हजार खरबों अरब डॉलर खर्च कर दिए और उसको कुछ भी नहीं हासिल हुआ है। ग्राउंड जीरो पे खड़ा है, कुछ भी उसको हासिल नहीं हुआ है। It is very shocking. Afghanistan इस समय कोलैप्स की कगार पे है। अगर कुछ नहीं किया गया तो वहां का स्टेट ही कोलैप्स कर जाएगा। तालिबानियों ने ऐसी मुसीबत खड़ी कर दी है। अब अमेरिका को लगा था कि ये तालिबानी एक ना एक टाइम पे खत्म हो जाएंगे, लेकिन ऐसा हुआ नहीं, वो खत्म नहीं हुए, वो मल्टीप्लाई होते गए, क्योंकि अफगानिस्तान में लड़ना इतना आसान नहीं है। तो बहुत खतरनाक इस समय सिचुएशन आ गई है। सीधा गोलियां चल रही हैं इस समय, कोई भी इलेक्शन में खड़ा खड़ा होता है सीधा गोली मारो, तो ये चीज है। ऑपरेशन इंड्यूरिंग फ्रीडम के तहत ओसामा बिन लादेन को खोजा जाना था कि किसी भी तरीके से ओसामा बिन लादेन को खोजो। एक ही इसमें कयास लगाए जा रहे थे कि ओसामा बिन लादेन अफगानिस्तान में छुपा है, तोरा बोरा की पहाड़ियों में छुपा हुआ है वो, तो पकड़ो उसको, लेके आओ। लेकिन जैसा कि मैंने कहा, ये इतना आसान नहीं था, टेरेन्स इतनी आसान नहीं है अफगानिस्तान की, और यहां पे पाकिस्तान का पूरा सपोर्ट था। पाकिस्तान ही एक एकमात्र ऐसा कल्प्रिट है जिसने इस क्राइसिस को बहुत बढ़ावा दे दिया। ये पूरा तालिबानियों को फंडिंग करता है, सेफ हेवेंस, मेडिकल फैसिलिटीज, उनको फंड, उनको हथियार देना सब पाकिस्तान कर रहा है, और उसके बाद फिर आराम से अपने हाथ पीछे खींच लेता है। ठीक है भैया, ओसामा बिन लादेन पाकिस्तान के एबटाबाद में ही तो मिला था। पाकिस्तान ने सोचा था इसको तो ऐसा बार्गेनिंग चिप इस्तेमाल करेंगे, लेकिन ऐसा हुआ ही नहीं, उससे पहले ही navy seal ने इन्वेड कर दिया। तो ऐसी कुछ कंडीशन थी। बहरहाल तो कहानी आगे बढ़ती है। अब 2001 से लेकर 2011, ये 10 साल में क्या हुआ, इतनी ज्यादा फ्रस्ट्रेशन हो गई थी कि क्या बताएं। ओसामा बिन लादेन की जो ये हंट शुरुआत हुई, हंट की मतलब ये जो शिकार की शुरुआत हुई, ये 2001 से ही चालू हो गई थी। अब इसमें खोजना इतना आसान नहीं था। पहले तो ढेर सारी फाइलें खंगाली गई, देखा कि कौन कौन से लोग इन्वॉल्व हैं, कितने सारे टेररिस्ट इन्वॉल्व हैं, कितने लोग इसमें इन्वॉल्व हैं, उनको पकड़ा, इंटरोगेशन किया, लेकिन तब भी कोई फायदा नहीं। अब यहां पे दोस्तों क्या है कि जो ओसामा बिन लादेन है वो डायरेक्टली कम्युनिकेट नहीं कर सकता था, नेटवर्क से कम्युनिकेट कम्युनिकेट करता तो ट्रैक कर लिया जाता, क्योंकि सीआईए बहुत ज्यादा एक्टिव थे। कोरियर मैन वो इस्तेमाल करता था, ठीक है, इंसान जाते थे और मैनुअली मैसेज देते थे। ऐसे ही एक कोरियर मैन का 2002 में नाम आया जिसका नाम था अबू अहमद अल कुवैती। ये कोरियर मैन था इसका, और इसका नाम जो है वो बहुत सालों तक चला, पता ही नहीं था कि ये एक्चुअली में इंसान है नहीं है, क्या वाकई में ये ओसामा बिन लादेन का साथी है, क्या वाकई में ओसामा बिन लादेन के मैसेजेस को पूरी दुनिया में पहुंचाता है, आतंकवादियों तक पहुंचाता है, ये कुछ भी नहीं पता था। लेकिन बार बार एक इंसान का नाम आता था, अबू अहमद अल कुवैती। ये जो है ये ओसामा बिन लादेन का कोरियर मैन है, इसको पकड़ो। 2002 में ये पूरा स्टार्ट हो गया कि अबू अल अबू अहमद अल कुवैती है कौन, इसको पहले पकड़ के लेके आओ, ठीक है। और उसके बाद फिर अमेरिका ने जब इन्वेड किया तो वहां पे भी बहुत सस्पेक्ट जो जितनी भी जगहें थी वहां पे बॉम्बिंग चालू कर दी। जरा चालाकी देखिए कि पूरी दुनिया को लग रहा था ओसामा बिन लादेन अफगानिस्तान में छुपा है, लेकिन वो छुपा कहां था? पाकिस्तान में। कमाल है दोस्तों कि मतलब सबको उल्लू बना के वो पाकिस्तान में छुप गया जाके, और बाद में पता चला कि क्या कर दिया हम लोगों ने, ठीक है। तो अबू अहमद अल कुवैती के ये आगे बढ़ती रहती है बात, बहुत लोगों को पकड़ा जाता है, इंटरोगेट किया जाता है, अबू अहमद अबू अहमद एक ही नाम। फिर एक पॉइंट ऐसा आ जाता है, ये पता लगने लगता है कि अबू अहमद तो मर गया है, इस नाम का कोई आदमी है ही नहीं है, इसको तो दफना दिया गया था 2001 में। तो अमेरिका जो इतने सालों से, CIA जो इतने सालों से रिसर्च कर रहा होता है, वो मिट्टी में मिलती हुई दिखाई देती है। अब और दिक्कत करे तो करे क्या, लेकिन कोई बात नहीं, और ज्यादा इंटीग्रेशन चलती है, बातें आगे बढ़ती हैं। और फाइनली बहुत जबरदस्त कोऑर्डिनेशन की हेल्प से, डिफरेंट सोर्सेज की वजह से, ट्रैकिंग सिस्टम की हेल्प से, ढेर सारे सोर्सेस खंगालने की वजह से ये पता चलता है कि वाकई में एक ऐसा तो आदमी है जिसका नाम है अबू अल कुवैती, और उसको तो पकड़ना है, यही कोरियर मैन है। बाद में पाकिस्तान बोला था कि ये इब्राहिम सईद है, इसका नाम ओरिजिनल नाम है, अबू अहमद नहीं है, ठीक है। तो ये चीज पूरा आगे बढ़ती है, सब जीरो डार्क थर्टी में दिखाया गया है, फ्रस्ट्रेटिंग ईयर्स पूरे दिखाए गए हैं, आप जरूर देखिएगा। तो ये चीज होती है। अब दोस्तों क्या होता है कि ये पता चलता है कि हम इतने दिनों से अफगानिस्तान में थे, लेकिन एक्चुअली वो छुपा कहां हो सकता है? पाकिस्तान में। दो प्रोबेबिलिटी, या तो वो पाकिस्तान में छुपा है या फिर अफगानिस्तान में, क्योंकि इस कोरियर मैन को ट्रैप कर लिया जाता है, ठीक है। बहुत सारे सोर्सेज इसमें काफी इंटरोगेशंस होती है, बहुत लोगों को पकड़ पकड़ के लाया जाता है। देखिए दोस्तों, ऐसे इंटरोगेशंस होती हैं जिस पे भी शक है उसको पकड़ लो, बहुत बेगुनाह भी इसमें फंस जाते हैं, क्या करें, कोई चारा नहीं होता है। तो सबको इंटरोगेट कर करके पता लगाया जाता है कि ये जो आदमी है, अगर इसको पता लगा लिया ये कौन है, तो ये सीधा हमको ओसामा बिन लादेन तक ले जाएगा। लेकिन दोस्तों प्रॉब्लम ये होती है कि ओसामा बिन लादेन की लोकेशन पता नहीं। अमेरिकी सरकार बोलती है, मतलब ये जो CIA है, ये जो इनका पक्ष होता है कि हो सकता है ये पाकिस्तान में हो, हम श्योर नहीं कह सकते, 70% प्रोबेबिलिटी है, 80% प्रोबेबिलिटी है, वी आर नॉट श्योर कि शायद ओसामा बिन लादेन पाकिस्तान में हो, कुछ कह नहीं सकते। तो ये एक खतरा भी होता है कि अगर हमने कोई ऑपरेशन किया और इन केस अगर वहां पे वो नहीं हुआ तो हम क्या करेंगे। तो इसके लिए एबटाबाद, ये जो एरिया है पाकिस्तान का, इंटरोगेट, जितने भी इंटरोगेटर्स और जो जासूस होते हैं और जितने भी वहां पे मिलिट्री ऑफिशियल्स होते हैं, वो बोलते हैं कि ये एक मोस्ट प्रोबेबल प्लेस है जहां पे ओसामा बिन लादेन छुपा हो सकता है। आपको पता है कि इसमें एक पाकिस्तानी ने ये भी बोला था, अमेरिकन अमेरिकी गवर्नमेंट को कांटेक्ट किया था कि उनसे ये बताया था कि आप हमको, आप मुझे 25 मिलियन डॉलर दे दीजिए, मैं आपको बता दूंगा ओसामा बिन लादेन कहाँ रहता है। तो ये चीज़ है। तो अब एबटाबाद में एक घर होता है, ठीक है, बिल्कुल किनारे पे घर होता है, हवेली टाइप का, हवेली टाइप की होती है। वहां पे ऐसा शक जताया जाता है कि यहाँ पे ओसामा बिन लादेन हो सकता है। डिफरेंट डिफरेंट लीड्स को कलेक्ट करके ये शक फिर होता है कि इस जगह पे ओसामा बिन लादेन छुपा हो सकता है, लेकिन हम श्योर नहीं है, पता कैसे लगाया जाए। तो दोस्तों क्या है कि अमेरिका ने अफगानिस्तान में ऑलरेडी इन्वेड किया होता है, तो अमेरिका के वहां पे बेसेस होते हैं, ठीक है। अफगानिस्तान और पाकिस्तान का बॉर्डर तो बिल्कुल सटा हुआ है, ठीक है। तो बगल में ही किराए का एक घर लिया जाता है, ठीक है। डिफरेंट डिफरेंट लोगों को, बहुत सारे लोगों को लगाया जाता है कि पता करो कि इस घर में है कौन, क्योंकि ये घर बड़ा सस्पिशियस होता है, बड़ा एक मतलब सब ये जो सबूत होता है ये पुख्ता इसलिए होता जाता है कि जब वो घर की पैरवी करते हैं तो इनको पता लगता है कि कुछ तो गड़बड़ है इस घर में, कोई आता जाता नहीं है, और जो लेन देन भी होती है वो इस तरह से हो रही है जैसे पता नहीं क्या हो रहा हो, मतलब कोई बहुत बड़ा क्रिमिनल अंदर छुपा हो। तो अमेरिकी सरकार को यह तो पता लग गया होता है कि इस घर में कोई बड़ा टारगेट तो है, ओसामा है कि नहीं ये नहीं पता। तो ये चीज है। तो अब क्या होता है कि बहुत सारी चीजें की जाती हैं। एक फेक पोलियो वैक्सीनेशन प्रोग्राम पूरा चलाया जाता है घर में कि पता लगाओ। उसके बाद फिर घर पे पूरी निगरानी की जाती है, डिफरेंट डिफरेंट स्ट्रैटेजीज अपनाई जाती है कि किसी तरह बस पता लगे, ठीक है। चौबीसों घंटे ये सर्वेलेंस की नजर में रहता है कि कुछ हो, तो फिर ये पता लगता है कि हाँ 80 टू 90 परसेंट ये प्रोबेबिलिटी है कि ओसामा बिन लादेन इसी एबटाबाद में छुपा हुआ है। पाकिस्तान के मिलिट्री एरिया था बल्कि एबटाबाद, ठीक है। अब जाहिर सी बात है पाकि ऐसा तो हो नहीं सकता ना कि पाकिस्तानी गवर्नमेंट को नहीं पता हो कि ओसामा बिन लादेन यहाँ पे छुपा हुआ है। और ये घर नहीं, ये पूरा किला होता है, बहुत बड़ा घर होता है। ये जो कंपाउंड होता है लादेन का, ये बहुत बड़ा होता है, बड़ी बड़ी दीवारें होती है अट्ठारह फीट की, उसके ऊपर बार्ब वायर्स लगे होते हैं, कांटे वाले तार लगे होते हैं, ठीक है। अंदर ही पूरा किला होता है, तीन स्टोरीज होती हैं, फर्स्ट सेकेंड थर्ड, ठीक है। तो ये चीज है। जब ओसामा बिन लादेन को पकड़ा गया तो चार एडल्ट मेल थे, पांच औरतें और तेरह बच्चे थे, ठीक है, जो बरामद हुए। वैसे तो ओसामा बिन लादेन के खुद के छब्बीस बच्चे थे, ठीक है। तो ये चीज है। तो अब क्या है कि सीआईए ने ये कंक्लूड किया कि हाँ यहाँ पे हो सकता है ओबामा, उस समय सरकार चेंज हो गई थी, ओबामा प्रेसिडेंट हो गए थे। अब ओबामा ओबामा चाहते थे कि ये सारी चीजों को बस once and for all settle करो, ठीक है। लेकिन वही बात है ना कि अगर नहीं हुआ तो, अगर हमने कोई ऑपरेशन किया और इन केस, क्योंकि पाकिस्तान और अमेरिका उस समय वॉर में नहीं थे, और अगर in case Osama bin Laden नहीं हुआ तो पाकिस्तानी गवर्नमेंट, क्योंकि देखिए इतना आसान नहीं होता है किसी के देश में जाके अटैक कर रही है, तो आप देश पे ही अटैक कर रहे हैं, और अगर वो सस्पेक्ट नहीं मिला तो रिश्ते बहुत खतरनाक लेवल पे जा सकते थे, ठीक है। रिश्ते तो खतरनाक लेवल पे जाते, अगर मान लीजिए वो ओसामा बिन लादेन एबटाबाद में नहीं मिलता तो उन कमांडोज को भी धर लिया जाता, पाकिस्तानी गवर्नमेंट पकड़ लेती उनको, और उसके बाद फिर अमेरिका को नेगोशिएट करना पड़ता, हालांकि ये भी प्लान में शामिल था, ठीक है।
तो क्या होता है कि ये पूरी प्लानिंग होती है, इसमें काफी लोगों को इन्वॉल्व किया जाता है, हाई लेवल्स मीटिंग होती है, किसी को कानो खान कवर नहीं पहुंचाई जाती है, ठीक है। एबटाबाद की दोस्तों बात करें तो 160 किलोमीटर दूर है ये अफगानिस्तान बॉर्डर से, ठीक है, और 1.3 किलोमीटर है, मतलब यहां से डेढ़ किलोमीटर पे ही पाकिस्तान मिलिट्री एकेडमी भी स्थित है, ठीक है। तो ज्यादा दूर नहीं है अफगानिस्तान बॉर्डर से, और अफगानिस्तान में ही सबसे बड़ा बेस ऑलरेडी बना के रखा हुआ था अमेरिका ने, ठीक है, जो सबसे बड़ा एयर बेस जिसको बागराम एयर बेस बोला जाता था, वो ऑलरेडी बना के रखा हुआ था। तो अमेरिका की प्लानिंग ये थी कि इस बागराम एयर बेस से हम जाएंगे जलालाबाद, ठीक है, वो एक शहर था नॉर्थ ईस्ट अफगानिस्तान में, और उसके बाद फिर हम अटैक करेंगे एबटाबाद में, और ये सब रात में होगा। लेकिन डर यही था कि कहीं रिश्ते ना बिगड़ जाएं, तो इतना आसान नहीं था। फिलहाल चीज आगे बढ़ती है, सब कुछ फाइनलाइज होता है। 29 अप्रैल आते आते ओबामा भी बोल देते कि इस ऑपरेशन को अब कंडक्ट करो, जो होगा देखा जाए। और उसके बाद अमेरिकी आर्मी जो है, मतलब जो कमांडोज हैं, वो फिर उसके बाद इन्वेजन की पूरी तैयारी करते हैं, एग्जीक्यूशन की, इस प्लान को एग्जीक्यूट करने की पूरी तैयारी करते हैं। और इस प्लान को नाम दिया गया था operation Neptune Spear. ये मैं ऑलरेडी बता चुका हूं, ये गोल्डन, ये कोड नेम था बेसिकली इनका, ठीक है। पांच हेलीकॉप्टर्स को लेके जाना होता है, ठीक है। अब दोस्तों क्या होता है कि जैसा कि मैंने बताया इतना आसान नहीं होता है ये, ठीक है। 90 मिनट की दूरी तय करनी होती है, पूरे हेलीकॉप्टर जा रहे हैं, अगर ये पाकिस्तानी रेडार के संपर्क में आ गए तब बहुत बड़ी प्रॉब्लम हो जाएगी, पाकिस्तानी आर्मी अलर्ट हो जाएगी। दोस्तों इससे पहले ओबामा ने यह भी बोला था, मतलब उन्होंने यह भी सोचा था कि हम पाकिस्तान के साथ मिलकर इस ऑपरेशन को अंजाम दें, लेकिन जैसा कि मैंने बताया कि पाकिस्तान तो मेन कल्प्रेट है इस आतंकवाद में, सबसे बड़ा गुनहगार पाकिस्तान है। अगर उसको एक पल भी यह पता लग जाता कि ओसामा बिन लादेन को मारने की तैयारी हो रही है, रातों रात उसका ठिकाना बदल दिया जाता। तो इसीलिए अमेरिका ने कोई रिस्क नहीं लिया कि हम किसी को कुछ नहीं बताएंगे, पाकिस्तान पे हम भरोसा नहीं कर सकते। और उसके बाद जो एयरबेस था बारग्राम, बारग्राम से फिर जलालाबाद आए अमेरिकन जो आर्मी, अमेरिकन के जो नेवी सील कमांडोज थे, बारग्राम से उड़े, जलालाबाद पहुंचे और जलालाबाद से फिर एबटाबाद 90 मिनट में पहुंच गए। एक मई को ये ये जो ऑपरेशन है, एक मई 2011 को ये पूरा का पूरा अंजाम दिया गया, ठीक है। तो नेवी सील फिर दंदनाते हुए घुसते हैं, एक हेलीकॉप्टर भी क्रैश हो जाता है, ठीक है। अब दोस्तों क्या होता है कि यहां पे जैसा कि मैंने बताया, वो बात मैंने बीच में ही छोड़ दी थी, रेडार से बचते हुए जाना होता है, ठीक है। तो रेडार से आप कैसे बचेंगे, जब आप बहुत लो जाएंगे, ठीक है। अगर आप जरा सी हाइट पे जाएंगे तो रेडार आपको पकड़ लेगा, वो रेडियो वेव छोड़ता रहता है ना, तो आपको नीचे जाना है, लो एल्टीट्यूड पे रहना है। नैप ऑन अर्थ पॉलिसी जो होती है उसको आपको इस्तेमाल करनी है। जब वहां पे लैंडिंग होती है हेलीकॉप्टर्स की, बिल्कुल अंधेरा होता है, कुछ भी नहीं दिख रहा होता है, लेकिन नाइट विजन गॉगल सारे सील्स कमांडो ने पहने होते हैं, 79 कमांडोज होते हैं, 5 हेलीकॉप्टर्स के साथ गए होते हैं, कुछ रिजर्व्ड में होते हैं। वहां पे जब घुसते हैं, एक रूम पार करते हैं, दो रूम पार करते हैं। पार कैसे करते हैं? रूम में बम लगाते हैं, बम से रूम मतलब दरवाजे दरवाजों में बम लगाते हैं, दरवाजों को उड़ाते हैं, एक के बाद एक करके रूम्स पार करते हैं। चिल्ड्रंस, औरतों मतलब बच्चों औरतों को बिल्कुल भी खतरा नहीं होता है, लेकिन दोस्तों यहाँ पे बच्चों और औरतों को एज अ शील्ड इस्तेमाल किया जा रहा था ओसामा बिन लादेन द्वारा। तो यहाँ पे कैजुअलिटीज भी हुई थी, एक औरत की भी जान गई थी और 4 लोग और मरे थे, ठीक है, और एक घायल हुआ था। तो यहाँ पे अब एज अ शील्ड जब इस्तेमाल किया जा रहा है तो अमेरिकन कमांडोज के पास कोई चारा नहीं था। वैसे बहुत एहतियात बरता जाता है, हर आदमी, हर आर्मी ये एहतियात बरतती है कि सिविलियंस की बिल्कुल भी जान ना जाए, जो सस्पेक्ट है वही मरे। तो वहां पे 6.5 फीट का उसको फिर ओसामा दिख गया, सीआई जो नेवी सील्स थे उनको ओसामा दिख गया, कुर्ता पैजामा पहना हुआ था, और जैसे ही ओसामा बिन लादेन ने नेवी सील को देखा तुरंत भागा वो थर्ड फ्लोर पे, भागा वो थर्ड फ्लोर पे। फिर यूएस फोर्सेस ने पीछा किया। अब इस पे बहुत सारी स्टोरीज हैं, क्या हुआ क्या नहीं हुआ, क्योंकि नेवी सील कभी भी इसको रिवील नहीं करेगी, तो काफी सारी स्टोरीज भी हैं इसमें, लेकिन अल्टीमेट अंजाम यही है कि ओसामा बिन लादेन को जान से मारा गया। 40 मिनट में ये पूरी रेड खत्म की और वापस लौट आए उसकी लाश लेके, ठीक है, बाकियों को वहीं पे छोड़ दिया, बाकी ओसामा बिन लादेन की लाश लेके वापस लौट आए। और उसके बाद फिर डीएनए टेस्टिंग से यह पता लगा लिया गया कि यही ओसामा बिन लादेन है, और बाकी आतंकवादियों ने, ने भी सीधा बोल दिया कि हाँ ओसामा की ही हत्या हुई है और इसकी हत्या का अब हम बदला लेंगे। तो ये पूरी कहानी थी इस 10 साल जो ऑपरेशन चला है, operation Neptune Spear की। बहुत सारी चीजें मिली थी, DVDs, documents, hard drives, OPM भी मिला था, गांजा भी मिला था, ये अजीब बात है। तो I hope ये लेक्चर आपको पसंद आया होगा, पसंद आया तो जरूर शेयर कीजिए, और मैं ऑपरेशंस कवर करता रहूंगा। जीरो डार्क थर्टी जरूर देखिएगा। तब तक खुश रहिए, पढ़ते रहिए। This is Siddhant Agnihotri signing off, and yes, share जरूर कर दीजिएगा। Thank.